हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कपिल और स्वागत है आप सभी का 4apki Success में। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं Indian History के 30 ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर जो एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं, तो इसलिए आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा और इन्हें याद कर लीजिएगा, ठीक है। अगर आप इस वीडियो का फ्री पीडीएफ फाइल डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप 4apki Success ज्वाइन कर इसे डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करने का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। ओके, तो चलिए अब क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर हमारा पहला प्रश्न है, आधुनिक भारत में हिंदू धर्म में पहला सुधार आंदोलन था। तो आधुनिक भारत में हिंदू धर्म में पहला सुधार आंदोलन ब्रह्म समाज था। ब्रह्म समाज, ब्रह्म समाज की स्थापना किसने की थी? तो ब्रह्म समाज की स्थापना 1828 ईस्वी में राजा राम मोहन राय ने की थी, कोलकाता में। क्वेश्चन नंबर 2 है, ब्रह्म समाज का सिद्धांत किस पर आधारित था? तो ब्रह्म समाज का सिद्धांत अद्वैतवाद पर आधारित था। क्वेश्चन नंबर 3 है, ब्रह्म समाज का उद्देश्य था। तो ब्रह्म समाज का उद्देश्य हिंदू धर्म की बुराइयों पर प्रहार करना और एकेश्वरवाद का प्रचार करना था। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, ये और बी दोनों। क्वेश्चन नंबर 4 है, भारतीय पुनर्जागरण का पिता किसे कहा जाता है? तो भारतीय पुनर्जागरण का पिता व भारतीय राष्ट्रवाद का जनक राजा राम मोहन राय को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 5 है, राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने प्रदान की? तो देखिए, राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि जो है मुगल शासक अकबर द्वितीय ने प्रदान की थी। क्वेश्चन नंबर 6 है, स्वामी विवेकानंद का मूल नाम क्या था? तो स्वामी विवेकानंद का मूल नाम नरेंद्रनाथ दत्त था। क्वेश्चन नंबर 7 है, वर्ष 1829 ईस्वी में सती प्रथा का उन्मूलन किसके द्वारा किया गया था? तो देखिए, सती प्रथा, सती प्रथा का उन्मूलन जो है 1829 ईस्वी में राजा राम मोहन राय के प्रयास से लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा किया गया था। क्वेश्चन नंबर 8 है, मुख्यतः किसके प्रयास से सती प्रथा का उन्मूलन हुआ? देखिए, सती प्रथा के उन्मूलन में राजा राम मोहन राय का बहुत बड़ा योगदान रहा है। मुख्यतः इन्हीं के प्रयास से सती प्रथा का उन्मूलन हुआ। क्वेश्चन नंबर 9 है, अलीगढ़ में स्थित मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज को किसने स्थापित किया? तो अलीगढ़ में स्थित मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज को 1875 ईस्वी में, 1875 ईस्वी में सर सैयद अहमद खान ने स्थापित किया था। इसी कॉलेज को 1920 ईस्वी में नाम बदलकर अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय रख दिया गया। क्वेश्चन नंबर 10 है, स्वामी दयानंद सरस्वती ने आर्य समाज 1875 ईस्वी की स्थापना कहाँ की? देखिए, आर्य समाज, आर्य समाज जो है इसकी स्थापना किसने की थी? तो आर्य समाज की स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती ने की थी 1875 ईस्वी में। कहाँ पे? बंबई में की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 11, आर्य समाज किसके विरुद्ध है? तो आर्य समाज जो है यह धार्मिक अनुष्ठान व मूर्ति पूजा के विरुद्ध है। क्वेश्चन नंबर 12 है, स्वामी दयानंद सरस्वती का बचपन का नाम क्या था? तो स्वामी दयानंद सरस्वती का बचपन का नाम मूल शंकर था।
क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया? तो वेदों की ओर लौटो का प्रसिद्ध नारा स्वामी दयानंद सरस्वती ने दिया था। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, युवा बंगाल आंदोलन के नेता कौन थे? तो युवा बंगाल आंदोलन के नेता हेनरी विवियन डिरोजियो थे। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, थियोसॉफिकल सोसाइटी ने भारत में कब और कहां अपना मुख्यालय बनाया? देखिए, थियोसॉफिकल सोसाइटी, थियोसॉफिकल सोसाइटी यह एक अंतर्राष्ट्रीय आध्यात्मिक संस्था थी। इसकी स्थापना 1875 ईस्वी में मैडम व्लाटवस्की और कर्नल अल्काट ने की थी। थियोसॉफिकल सोसाइटी ने भारत में अठारह सौ ईस्वी में अडियार तमिलनाडु में अपना मुख्यालय बनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में सत्य शोधक समाज की स्थापना की गई। सत्य शोधक समाज, सत्य शोधक समाज की स्थापना अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में ज्योतिबा फूले के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, किस धर्म सुधारक की मृत्यु भारत के बाहर हुई थी? तो इनमें से जो है, इनमें से राजा राम मोहन राय, राजा राम मोहन राय की मृत्यु भारत से बाहर हुई थी। इनकी मृत्यु 1833 ईस्वी में इंग्लैंड के ब्रिस्टल शहर में हुई थी। ठीक है, राजा राम मोहन राय की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो इनकी मृत्यु इंग्लैंड के ब्रिस्टल शहर में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन, सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक के लेखक कौन है? सत्यार्थ प्रकाश, इसके लेखक हैं दयानंद सरस्वती। सत्यार्थ प्रकाश पुस्तक के लेखक कौन है? दयानंद सरस्वती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? तो रामकृष्ण मिशन, रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद ने की थी। कब? अठारह सौ संतानवे ईस्वी में की थी। स्वामी विवेकानंद ने अठारह सौ संतानवे ईस्वी में रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। स्वामी विवेकानंद के गुरु कौन थे? तो इनके गुरु रामकृष्ण परमहंस थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, महाराष्ट्र का सुकरात किसे कहा जाता है? तो देखिए महाराष्ट्र का सुकरात जो है वह कहा जाता है महादेव गोविंद रानाडे को। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, राष्ट्रीय समाज सुधार समिति की स्थापना किसने की? तो राष्ट्रीय समाज सुधार समिति की स्थापना अठारह सौ अठारह सौ सतासी ईस्वी में महादेव गोविंद रानाडे ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, स्वामी विवेकानंद किस वर्ष अमेरिका के शिकागो शहर में आयोजित धार्मिक सम्मेलन में भाग लेने गए? आंसर है अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में। देखिए स्वामी विवेकानंद अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में अमेरिका के शिकागो शहर में आयोजित धार्मिक सम्मेलन में भाग लिया था। स्वामी विवेकानंद इसी धार्मिक सम्मेलन से प्रसिद्ध हुए थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना सर सैयद अहमद खान ने की थी। क्वेश्चन नंबर 24 है, किसे आधुनिक भारत का पिता कहा जाता है? तो आधुनिक भारत का पिता राजा राम मोहन राय को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 25 है, कन्याकुमारी का रॉक मेमोरियल किसके लिए समर्पित है? रॉक मेमोरियल यह स्थित है कन्याकुमारी में और यह किसके लिए प्रसिद्ध है? तो यह प्रसिद्ध है स्वामी विवेकानंद के लिए। कन्याकुमारी स्थित रॉक मेमोरियल स्वामी विवेकानंद के लिए समर्पित है। क्वेश्चन नंबर 26 है, संवाद कौमुदी पत्र के संपादक कौन थे? तो संवाद कौमुदी, संवाद कौमुदी पत्र के संस्थापक राजा राम मोहन राय थे। क्वेश्चन नंबर 27 है, तत्वबोधिनी सभा और तत्वबोधिनी पत्रिका किससे संबंधित है? तो तत्वबोधिनी सभा और तत्वबोधिनी पत्रिका जो है यह संबंधित है देवेंद्रनाथ टैगोर से। तत्वबोधिनी सभा, तत्वबोधिनी सभा की स्थापना कब की थी इन्होंने? देवेंद्रनाथ टैगोर ने तत्वबोधिनी सभा की स्थापना कब की थी? तो इन्होंने इसकी स्थापना अठारह सौ उनचालीस ईस्वी में की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28, प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे? तो प्रार्थना समाज, प्रा, प्रार्थना समाज के संस्थापक आत्माराम पांडुरंग थे। इन्होंने प्रार्थना समाज की स्थापना अठारह सौ, अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में बंबई में केशव चंद्र सेन की प्रेरणा से की थी। क्वेश्चन नंबर 29 है, प्रार्थना समाज की स्थापना किसकी प्रेरणा के फलस्वरूप हुए? तो प्रार्थना समाज की स्थापना जो है केशव चंद्र सेन की प्रेरणा के फलस्वरूप हुए थे। लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30, इनमें किस प्रख्यात समाज सुधारक ने ज्ञान योग, कर्मयोग तथा राजयोग नामक पुस्तिकाएं लिखी? तो देखिए ज्ञान योग, कर्मयोग तथा राजयोग नामक पुस्तिकाएं जो हैं इसे स्वामी विवेकानंद ने लिखे थे। तो फ्रेंड्स ये थे Indian History के टॉप 30 क्वेश्चन आंसर। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ इस वीडियो को Like तथा Share जरूर कर दीजिएगा। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.